कि है गाइस कैसे हैं आप लोग तोस्ट यहाँ पर जैसे किम लंग जानते कि वनप्लस की तरफ से यहाँ ब्लाइब नया फोन यहाँ ब्लाइब लाइब रोगव जो हैं फ्लाइब और यहाँ ऐसको तोखा प्लॉस ने बच्छ चीह तो इकदम से में और यहां पर कुछ चीजी इसमें कम भी की गई घंज की ऑगी आप पर अपकें समसंग गैलेशी . आपको इत्रे की प्लास्टिक देखने को मिल जाता है वाई कि इसेंसंगे शोटी सी की शोटी से बरांदीन देखने को मिल जाते हैं डोनों ही फोन में कीकर अधीन तो यहां पे जो तिकने सवेट की कम है यानि की फोन काफी पतला होगा तो आपको यहां पर धिकने 7.9 ं-2 आकी देखने मिल जाता है वह जाए कि Samsung और भारी होगा 193 ग्राम कर देखने को मिलने वाला है तोस्वाइब बात करने कि अगर इंद बॉस में आपको यहां पे OnePlus में आपको आपको 30W का फार चार्चरजर आपको आपको इन बॉस में मिल जाता है चांच के बात करें तो यहां पर आधे घंटे में यहां बात चांच का निया था कि यहां बात करें तो लगबग यहां पर 50 मिनट या 55 मिनट के आज पास पास फुल चार्ज हो जाना चाहिए वह जिए यहां पर Samsung की बात करें तो इसमें कोई officially मैंसर नहीं था इसमें यहां पर लगबग मेरे साब से 2.5 गंटे तो लेगा चार्जी टाइम में तो इसमें बात करें अगर mobile के camera की तो यहां पर आपको oneplus में 64 MP का आपको यहां पर main camera देखने मिल जाते हैं Samsung में आपको 48 MP का देखने मिलेगा दोनों में आपको यहां पर 8 MP का ultra wide मिल जाता है और यहां पर oneplus में आपको 2 MP का mono मतलब जो black and white जो depth sensor जो होता है वो basically आपको मिल जाते है और Samsung में आपको 5 MP का micro और आपको 5 MP का depth camera देखने को मिल जाता है वह जिए कि दोनों में हम यहां पर 4K तक की video शूर कर पाएंगे दोसां पर बात करें अगर selfie camera की तो यहां पर oneplus में आपको 16 MP का यहां पर selfie camera देखने को मिल जाता है जिम्में यहां पर sony का IMS 471 यहां पर sensor यूज़ कर गया है वह जिए कि यहां पर Samsung में आपको 20 MP की selfie मिल जाती है और वह जिए कि यहां पर दोनों में वीडियो शूर हम से वह सी full HD तक ही कर पाएंगे दोसां पर बात करें अगर display की तो यहां पर जो display जो है यहां पर oneplus में थोगा चोटा आपको मिलता है 6.43 इंच का मिलता है वज़े कि Samsung में आपको 6.6 इंच का देखने को मिल जाता है लेकिन यहां पर oneplus में आपको full HD पिलस यहां पे fluid अमिल जात सकते हैं कि यहां पर यह तरह का compromise किया गया डिस्प्ले के साथ Samsung में और वज़े कि यहां पर आपको कॉर्णिंग गोई लग लास सिरी की production मिल जाएगी हाला कि यहां पर यह को ऑफिशली मन से नहीं था यह मेरा खुद का अंदाज है अगर आपको याली production नहीं मिलती तो 90Hz का यहां पर आपको इसकी रिफ्रेश्चेट मिल जाता है वज़े के Samsung में आपको सिवस्वीव 60Hz का सिरी मिलेगा यहां पर इसकी टूबर इस्वाइश्व आपको कामाल का मिल जाता है 90% के आजसपास आपको देखना को मिल जागा दोस्तों आपर बात करें अगर प्रोसे कि तो है आपको दोनों ही फोन में फोन में पहुत स्वाव हैं बहुत ज्यादा कमाल की मिलते है वन प्लस में आपको यहां पर आख संसेंग की बात करें तो इस वा BUT 1.1 बहुत सारे कश्रमाई यह समय आप काफी सेक्वेर है क्योंकि यहां पर आपको nox security देखनों मिल जाती तो यह सब चीज़ें यहां पर Samsung को जो है मतलब काफी अलग मतलब एक तरह का next level पर लेके जाता है दोस्वाइब बात करें अगर कुछ आपको इंडिस्प्ले फिंगा पर इस देखने को नहीं मिलेगा आपको देखने को नहीं मिलेगा Samsung में आपको hybrid मिलता है यानि कि आप dual sim यूज किजिए या तो एक sim और एक memory card यूज कर सकते हैं और दोनों ही फोन में 5G मिल जाता है single speaker देखने को मिल जाता है दोस्वाइब बात करें कि तो वन प्लस में आपको तीन वेरेंट देखनों मिल जा तो आपको Samsung में थोड़ा सा बड़ा तो मिल जाता है लेकिन जो क्वाल्टी जो आएगी वापको OnePlus में काफी देखने मिलेगी चुकि इसमें आपको Full HD यहां पर देखने मिल जाता है सथी साथ आपको यहां पर 90 Hz वाला आपको यहां पर इसकी रिफ्रेश्येट मिल जाता है Samsung